नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है mukul choudhary and welcome to Wise Stock Research. So traders, ये है हमारी second video of the common sense trading series. अब इस सीरीज़ का मेन उद्देश्य है आपके लिए टेक्निकल जार्गन्स और इतना ज़्यादा कन्फ्यूजन को आसान करके कॉमन सेंस लगा के आप मार्केट के अंदर पैसा बना सकें। सो, आज का हमारा टॉपिक है कि आप अपनी एंट्रीज बेटर कैसे करें या फिर अपनी एंट्रीज को बेटर प्लान कैसे करें। ओके, सो इस वीडियो को हम कैसे मूव फॉरवर्ड करेंगे उसको समझते हैं। सबसे पहले आप, मैं आपको अपना पैनल दिखाऊंगा जिसके अंदर ये जो मैं सिस्टम है, आ, आपका फर्स्ट नवंबर से मैं आप लोगों को पैनल शेयर कर रहा हूँ, तो उस चीज़ को मैं आज तक का दिखाऊंगा आप लोगों को, जिससे आप लोगों को एक आइडिया हो कि मैं जो भी सारी चीज़ें कर रहा हूँ उसमें मैं कितने पैसे कमा रहा हूँ, क्या कर रहा हूँ, क्या नहीं कर रहा हूँ। ये मेरा यूट्यूब का अकाउंट है जिससे मैं आप लोगों के साथ ये ट्रांसपेरेंसी बरकरार रख सकूँ एंड आप लोग उससे चार चीज़ें सीख सकें। उसके बाद मैं आपको अपने रूल्स बताऊंगा कि आपको क्या रूल्स फॉलो करने हैं, कैसे करना है, क्या करना है, सारी चीज़ें समझाऊंगा। फिर मैं आप लोगों को कुछ ट्रेड एग्जांपल्स दूंगा, दो तीन ट्रेड एग्जांपल्स दूंगा मैं आप लोगों को, जो मैं अपने पीएनएल में से निकाल के डेज दूंगा एंड आपको उसमें मैं ट्रेड बुक भी दिखाऊंगा जिससे आपको समझ में आए जो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ वो क्या है। ओके, अब एक चीज़ का आप ध्यान रखिएगा, बहुत सारे लोग होते हैं उनके दिमाग में चीज़ें आती हैं कि सर हमारा साथ एसएल हंटिंग हो रही है, या फिर सर ऑपरेटर हमारा एसएल हिट कर रहा है, और सर ये स्ट्रैटेजीज अब यूट्यूब पे हैं तो ऑपरेटर को तो सब पता होगा, ये सब तो कुछ नहीं चलता होगा, सर कोई सीक्रेट स्ट्रैटेजी बताओ, दिस एंड दैट। तो एक नोविस ट्रेडर जो होता है, एक आम बंदा जो होता है, उसको यही सब लगता है। मार्केट के अंदर एक चीज़ का ध्यान रखना, आपको क्या लगता है कि हेज फंड्स जो हैं वो कोई नेक्स्ट लेवल स्ट्रैटेजीज यूज़ करते हैं? नहीं, वो बेसिक प्राइस एक्शन ही यूज़ करते हैं। बहुत लोग आपके मूविंग एवरेजेस और दस चीज़ें यूज़ करते हैं, बट उनका गेम बड़ा सिंपल होता है। उनके पास इन्वेंटेड स्ट्रैटेजीज नहीं होती, वो दिन में इन्वेंट नहीं करते हैं, वो अपनी प्ले बुक फॉलो करते हैं एंड जब भी प्ले बुक में उनका सेटअप आता है वो तब ही ट्रेड करते हैं, नहीं तो वो ट्रेड नहीं करते हैं। पहली चीज़ ये। तो आज जो है entry जब आएगी तभी entry लेनी है। और जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, रिस्क। अगर हमने रिस्क को मैनेज कर लिया तो हमने आधे से ज़्यादा बैटल जीत लिया है। क्लियर है? सो नाउ सबसे पहले हम अपना पैनल देखते हैं। Hey everyone, before we start our video, मैं एक बार पहले आपको अपना पैनल दिखा देता हूँ। ये पैनल मैं क्यों दिखा रहा हूँ, जैसे मैं आप लोगों को बता सकूँ कि जो मैं सिस्टम यूज़ कर रहा हूँ ये मैं एक नवंबर से आप लोगों को इस अकाउंट पे दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये मैं अपने मेजर अकाउंट्स और सब में मैं यूज़ करता हूँ। जब भी मैं ऑप्शन बाइंग कर रहा होता हूँ या कुछ कर रहा होता हूँ तो मैं इन बाय एंट्रीज़ और इन सिस्टम्स को यूज़ करता हूँ। तो आप भी अपने अकाउंट में इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं। बस एक बार आपको थोड़ा सा एक ट्रस्ट इशूज़ बहुत लोगों को होते हैं, तो उस चीज़ को ठीक करने के लिए मैं एक बार आप लोगों को दिखा रहा हूँ यहाँ पर। सो, मैं इस वीडियो में क्या करने वाला हूँ, मैं भी एक बार आपको रिफ़्रेश करके सारा दिखा दूँगा। मैं इस वीडियो में क्या करने वाला हूँ कि मैं इनमें से दो तीन दिन पकड़ूंगा, ऑलराइट, जिस दिन मैंने जो भी मैं आपको सिस्टम बताऊंगा, अभी मैं आपको रूल सारी चीज़ें बताऊंगा एंड आपको ये समझाऊंगा कि मैंने उन दिनों पे क्या किया था, कैसे एंट्रीज बनाई थी, तो you will have a fair idea कि किस दिन क्या चीज़ें काम कर रही हैं, क्या नहीं कर रही हैं। सो फर्स्ट थिंग, मैं एक पहले काम करते हैं, दो नवंबर से ऐसे करके रिफ़्रेश हो जाएगा ये। अब एक कर लेते हैं इसको और आज तक का सारा कर लेते हैं। तो thirty four thousand five hundred के करीब का प्रॉफिट है। आज मेरा कुछ बारह सौ तेरह सौ रुपये का नुकसान था। मैंने आप लोगों को आज की वीडियो में भी बताया था इस चीज़ के बारे में। सो नाउ अब इसके बाद मैं आपको अपनी ट्रेड बुक भी दिखाऊंगा। एक बार ट्रेड बुक रिफ़्रेश कर देते हैं। ओके, मैंने ये आपको ट्रेड बुक भी दिखा दी है। इसको ना एक काम करते हैं, इसको ऐसे चौबीस तारीख कर लेते हैं, ठीक है। इसको भी ना आगे तक कर लेते हैं, चौबीस तारीख कर लेते हैं, पूरा पूरा ऐसे रिफ़्रेश हो जाएगा। ओके, तो ये हो गया। अब समझते हैं मेरे सारे रूल्स, जो भी सारी चीज़ें हैं, इन सब चीज़ों को एक बार हम ढंग से समझते हैं। ओके, सो ट्रेडर्स, एक बार हम अपने रूल्स को समझ लेते हैं। सो देखिए, सबसे पहला रूल हमारा क्या होने वाला है कि इस अकाउंट में हम लोग फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पे अपनी trading करेंगे। हम लोग दो मिनट, एक मिनट, तीन मिनट पे कुछ फिडल नहीं करने वाले, बस पाँच मिनट, entry पाँच मिनट पे आएगी तो ही लेंगे, नहीं तो हम लोग ट्रेड नहीं लेंगे। क्लियर? सेकंड क्या है, हम लोग बस निफ्टी में ट्रेड करने वाले हैं। ओके, आप लोग फिन निफ्टी, बैंक निफ्टी जो आपको सिलेक्ट करना है आप वो कर सकते हैं, बट कम से कम इंस्ट्रूमेंट में कम से कम entry मिलेगी और आप ज़्यादा खुश रहेंगे उसके अंदर। ओके, अब समझते हैं कि मैं और क्या यूज़ करने वाला हूँ। हम कुछ प्राइस एक्शन के पैटर्न्स यूज़ करेंगे, जैसे कि W pattern, M pattern and flag pattern. अब डब्ल्यू पैटर्न क्या होता है? डब्ल्यू पैटर्न को हम डबल बॉटम भी बोलते हैं और डाउ थ्योरी अगर आपने पढ़ी हुई है तो उसको हम हायर लो फॉर्मेशन भी बोलते हैं। इसका मतलब क्या होता है डब्ल्यू पैटर्न? इसका मतलब ये है कि मार्केट अगर एक हायर लो बना रही है तो वो ये हमें दर्शा रही है कि मार्केट में एक बड़े मूव के बाद भी, मार्केट के एक बड़े मूव के बाद भी अगर ट्रेंड अप है तो मार्केट नीचे नहीं जाने को तैयार है, उल्टा नीचे के लेवल्स पे buyers are ready to buy and chances है कि मार्केट वापस से जहां से मूव शुरू हुआ था उस लेवल को दोबारा से चेक कर सकती है। क्लियर है? अब एम पैटर्न क्या होता है? एम पैटर्न इसका बिल्कुल ऑपोजिट होता है। जब मार्केट बहुत ओवर एक्सटेंड हो जाती है तो चांसेस होते हैं कि पुल बैक्स जो होते हैं वो फेल हो जाते हैं और मार्केट क्या करती है, अपनी ट्रैजेक्टरी में ऑपोजिट डायरेक्शन में जाना चालू कर देती है और जहां पर पाथ ऑफ लीस्ट रेजिस्टेंस होता है मार्केट उसको चेक करती है। बहुत अभी आप एग्जांपल्स में समझ जाओगे मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं अभी आपको जो इंट्रोडक्शन है वो short simple to the point देना चाहता हूँ, कोई टेक्निकल जार्गन्स नहीं देना चाहता। एम पैटर्न ये सबको रटने की ज़रूरत नहीं है, एम पैटर्न बड़ा सिंपल होता है। अगर आप डाउ थ्योरी फॉलो करते हैं या कुछ भी फॉलो करते हैं तो आपको समझना पड़ेगा कि मार्केट कभी भी स्ट्रेट लाइन में ऊपर नहीं जाती है। मार्केट ऐसे जाती है। इस शेप के अंदर market W pattern, flag pattern, ये सब चीज़ें बनाती है। ओके, और अगर मार्केट नीचे जा रही है तो इन शेप्स के अंदर मार्केट अपने एम हो गया, कुछ हो गया, इन सब में बनाती है, राइट। और अगर मार्केट ने रिवर्सल लेना हो इस टाइप से तो भी मार्केट क्या करेगी, इन सब जगहों पर डब्ल्यू पैटर्न ये सब बनाएगी। और हमेशा ध्यान रखना, मार्केट में हायर लो लोअर हाई ये बड़ा मैटर करता है। अगर मार्केट ने ऊपर जाना है तो मार्केट को इस फॉर्मेशन पे चलना पड़ेगा, low higher low higher low high higher high, ऐसे चलना पड़ेगा। और जिस दिन मार्केट ने ये चीज़ कर दी, low lower low lower high higher high, ये लोअर हाई लोअर हाई, ये चीज़ करना शुरू कर दी, इसका मतलब जो ट्रेंड है वो ख़त्म हो गया है। अब हमारा जो डायरेक्शन होगा मार्केट में अगर हम ट्रेड लेंगे तो वो किस चीज़ पे होगा, राइस पे हम लोग शॉर्ट बनाने की कोशिश करेंगे। और जब तक इस टाइप की मार्केट चलती रहेगी हम लोग पुल बैक पे trading करेंगे, राइट। एंड हम लोग क्या कोशिश करेंगे, हर फॉल पे हम लोग अपनी बाय अपॉर्चुनिटी बना सके अगर मार्केट हमको देती है वो। ओके, सो फोर्थ पॉइंट क्या है, पुल बैक। हम बस पुल बैक पे trading करेंगे। क्लियर है ये? तो rules are set, everything is fine now. Example दिखा, एक बार शुरू करने से पहले मैं आपको दो चीज़ें समझाना चाहूँगा कि मार्केट में दो टाइप के प्लेयर होते हैं। एक होते हैं इनिशिएटिव और एक होते हैं रिस्पॉन्सिव। ये दोनों ट्रेडर्स होते हैं आपके, इन दोनों की अलग-अलग जॉब्स होती हैं। देखो, अगर मार्केट को एक ट्रैजेक्टरी से दूसरी ट्रैजेक्टरी पे जाना है, मतलब 18,000 से मार्केट को 18,500 जाना है, तो ये इनिशिएटिव बायर्स करते हैं। और जब मार्केट, देखो एक और एग्जांपल समझाता हूँ, मार्केट मैंने कैसे बताया था, ऐसे चलती है, राइट। तो ये वाले जो मूव होते हैं ना, जो शुरुआत करते हैं इनिशिएटिव बायर करते हैं। जो साइडवेज के मूव में जो छोटी मोटी उथल पुथल चलती रहती है इंट्राडे trading के अंदर मार्केट में जो वॉल्यूम क्रिएट करते हैं वो रिस्पॉन्सिव ट्रेडर्स होते हैं। इन लोगों का काम क्या होता है, अगर मार्केट एक रेंज में है, इस रेंज से लेके इस रेंज के अंदर ये लोग प्ले करते हैं, रेंज टू रेंज प्ले करते हैं ये लोग, ज़्यादा उंगलबाजी नहीं करते हैं। एंड मैक्सिमम टाइम एक ऑप्शन बायर जो होगा वो रिस्पॉन्सिव trading ही करेगा। So you need to understand कब रिस्पॉन्सिव एक्टिविटी हो रही है और कब इनिशिएटिव एक्टिविटी हो रही है, जिससे आप लोग अपनी पोजिशन साइजिंग सही कर सकें और उस हिसाब से अपनी एंट्रीज बना सकें। Clear? So I hope this is clear. अब जो भी एग्जाम्पल्स होंगे उसमें मैं इन्हीं दोनों चीज़ों का रेफरेंस आपको लेके चीज़ें समझाऊंगा। So I hope you are with me. आप पेन पेपर अपने साथ रखें जिससे आप अपने नोट्स बना सकें। जो चीज़ समझाऊंगा उसको अगर छोटा-छोटा करके धीरे-धीरे करके अपने, आ, trading में इनकॉर्पोरेट करेंगे तो आपकी trading में बहुत अच्छे चेंजेस आएंगे। Okay, so without wasting any time let's start with examples.
ट्रेडर्स, एग्जाम्पल नंबर वन हम लोग यूज़ करने वाले हैं। सबसे पहले हम यूज़ करेंगे एट्थ ऑफ दिसंबर को। एट्थ ऑफ दिसंबर पे हमने क्या किया, कैसे किया, हम उसको समझते हैं। सबसे पहले देखिए, अब अगर मैं आपको इस टाइप से मार्केट को दिखाऊं, आप देख सकते हैं मार्केट अच्छे खासे अप ट्रेंड के अंदर है, बिल्कुल सब कुछ क्लियर है, सारी चीज़ें बिल्कुल मूव फॉरवर्ड ऊपर जा रही हैं। तो कहीं ना कहीं हमको ये लगता है कि सारी चीज़ें अप हैं, तो अब हमारा ट्रेड प्लान कहाँ होना चाहिए, ट्रेंड हमारे साथ है, सारी चीज़ें ठीक हैं, तो हमारी जो बाइंग है हम पुल बैक पे करेंगे, इतना तो क्लियर है। अब यहाँ पर जो हमारे लेवल्स हैं वो कहाँ आते हैं, जो हमारे लेवल्स हैं सारे वो आते हैं, ये है प्रीवियस डे हाई। अब जैसे ही मार्केट ने इसको ब्रेक किया, बहुत लोग होंगे उनके दिमाग में आएगा कि यहाँ पर बाय कर लेना चाहिए। सबसे बड़ा प्रॉब्लम इस पूरे एरिया में 21,000 का है। 21,000 एक बिग राउंड नंबर है। मैंने आपको अपने डेली एनालिसिस में भी बताया था ये चीज़, अगर आप देखेंगे मैंने फ्राइडे को भी बताई है ये चीज़, मैंने मंडे वाले एनालिसिस में भी बताई है कि 21,000 एक बहुत इंपॉर्टेंट एक बिग राउंड नंबर है। इन बिग राउंड नंबर से जनरली रिवर्सल्स होते हैं या फिर मार्केट यहाँ हॉल्ट करती है, इतनी आसानी से नहीं निकलते। अगर रैली बहुत नीचे से ऊपर तक हो रही है तो थोड़ा सा वक्त लगता है मार्केट को तोड़ने में, क्योंकि मार्केट चलती ऐसे है। तो मार्केट को ये मूव देना बहुत ज़रूरी है, तभी स्मार्ट प्लेयर्स दोबारा entry लेंगे। नहीं तो बात क्या होती है, फ्रेश एंट्रीज नहीं आएंगी, फ्रेश एंट्रीज नहीं आएंगी तो मार्केट ऊपर नहीं जाएगी। ध्यान रखिएगा इस बात को। रिटेल एक टाइम तक मार्केट को ऊपर लेके जा सकता है कि जो स्मार्ट ट्रेडर्स हैं वो रिटेल को अपना सौदा बेचें और वो लोग निकल जाएं। ओके, तो लॉजिक आपको क्लियर हो गया। अब यहाँ पर हमने क्या किया, आप समझो उस चीज़ को। मैंने यहाँ पर एक प्लान बताया था आप लोगों को कि ये 21,000 का लेवल है। अगर price let's say sorry 21,000 कह रहा हूँ, ये आपका प्रीवियस डे हाई का लेवल है, मैं यहाँ पर कुछ करने नहीं वाला हूँ, मैं 21,000 को देखूंगा। अगर मार्केट ऊपर जाती है, थोड़ा ऐसे टिकती है और फिर ब्रेकआउट देती है, तो यहाँ पर मैं बाय प्लान करूँगा। मैं इधर नहीं करने वाला बिकॉज इधर मुझे रिस्की बेट लग रही है, मार्केट इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के पास है, यहाँ पर मैं बाय नहीं करूँगा। ओके, या फिर मैं इस लेवल के पास अगर मार्केट डब्ल्यू पैटर्न बनाती है, कुछ करती है, तो मैं बाय प्लान करूँगा, नहीं तो I will set aside and I will wait for my entry. Clear है तो ठीक है, चलो ये भी हो गया। अब हमने क्या किया ये समझते हैं। देखो, सो यहाँ पर क्या हुआ है, मार्केट ऊपर गई, पहला क्या दिया है इसको, आप एक स्विंग मूव ले लो या फिर एक पहला अप मूव ले लो, मॉर्निंग का मूव ले लो। मार्केट ने क्या किया, पुल बैक दिया। अब इस पुल बैक के पास एक आरबीआई की न्यूज़ भी आई थी। अब उसके बाद मार्केट ने फिर एक अटेम्प्ट दिया, इस हाई के ऊपर एक छोटी सी विक बनाई और मार्केट टूटने लग गई। अब हमारा प्लान क्या था, जैसे ही मार्केट इस जोन को टच करेगी ना, वहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, अपना सेल प्लान बनाएंगे। अब ये जो कैंडल है, जो डोजी बनी है, ये है आपकी 1055 पे, ये 10:55 पे कैंडल है। तो हमारा जो प्लान था इस कैंडल के लो पे, मतलब इस रेड कैंडल की शुरुआत में हम लोग अपनी entry लेंगे, ये अपना प्लान था।
अब एक बार मैं आपको अपना पेनल दिखाता हूँ। पेनल हम आठ तारीख को पकड़ते हैं। आठ तारीख को हम लोग इस टाइप से फ्रेश करेंगे इस चीज़ को और आप यहाँ देख सकते हैं मार्केट क्या कर रही है। मार्केट में हमने चार हज़ार नौ सौ बारह रुपये का प्रॉफिट कमाया। ट्रेड बुक एक बार हम देख लेते हैं आठ तारीख की। ट्रेड बुक में क्या किया हमने, ट्रेड बुक में आप देख सकते हैं हमने entry ली है दस बज के, मतलब टेन फिफ्टी सेवन पे हमने entry ली है अपनी। और मैंने आपको क्या बताया था, दस पचपन के बाद ये जो रेड कैंडल शुरू होगी इसके अंदर हम लोग अपनी entry उठाएंगे। तो इसी के आसपास मैंने ली। और मेरा टारगेट क्या था, मेरा टारगेट था ये जोन, ये जोन, राइट। इसने लास्ट टाइम एक पिवट बनाया था, यहाँ पर होल्ड किया। बेसिकली ये मार्केट का ओपन था, इसके पास मार्केट ओपन हुई है, तो इधर ही हमने क्या किया, अपना एग्जिट ले लिया। डिसेंट टारगेट था and this was good enough, तो एक एग्जिट ले लिया। एम पैटर्न बना था यहाँ पर, यहाँ पर हमने अपनी entry बना ली। हमने इसको टूटने की वेट नहीं की, टूटना मतलब कि कैंडल क्लोज हो जाए तब हम entry लेंगे। देखो मार्केट में हमेशा ध्यान रखना, जो टेक्स्ट बुक में आपको सिखाया जाता है वो ये सिखाया जाता है कि अब हमें entry लेनी है यहाँ पर। अब ये बड़े टाइम फ्रेम पे तो ठीक है, डेली पे या फिर एक घंटे पे retest is a good thing. और अगर आप यहाँ देखोगे यहाँ पर रीटेस्ट हुआ भी है, मार्केट ऊपर आई है, दोबारा एम बनाया है, यहाँ पर आपको एक और entry दी है। तो ऐसा नहीं entry नहीं थी, entry थी। बट अगर आपको एक अच्छी trading करनी है यहाँ पर तो आप हमेशा ध्यान देना, जब भी मार्केट अपना एक हाई बनाएगी और फेलियर शो करेगी, उसके बाद मार्केट चेक करती है the path of least resistance. Okay, वो आपको यहाँ मिलेगा, यहाँ रेजिस्टेंस मिल रहा है हमको। अब मार्केट वापस इस लेवल को चेक करेगी और यहाँ पर बाइंग बनाने की कोशिश करती है। ओके, तो हम हमने क्या किया, जहाँ पर लोग Plan करेंगे वहाँ पर हम एग्जिट करेंगे। ये होता है स्मार्ट तरीका मार्केट में बैठने का, ये हमने किया, ठीक है। अब हम एक काम करते हैं, अब हम एक और एग्जाम्पल लेते हैं। अब हम इस दिन का एग्जाम्पल लेते हैं। इस दिन क्या हुआ है समझो उस चीज़ को। देखो अगेन ट्रेंड बिल्कुल अप है, बिल्कुल सारी चीज़ें सॉर्टेड है, पाँच मिनट का टाइम फ्रेम है, निफ्टी फिफ्टी का चार्ट है। आप कोई भी इंस्ट्रूमेंट यूज़ करो, कोशिश करो Nifty bank Nifty is enough. आपको फिन निफ्टी या फिर आपको और सब में जाने की ज़रूरत पड़ेगी नहीं, बट अगर आपको जाना है आपकी मर्जी, कम से कम इंस्ट्रूमेंट में ट्रेड करो जिससे थोड़ा कॉन्सेंट्रेशन में प्रॉब्लम ना आए। और दस जगह देखोगे तो दस सेटअप्स मिलेंगे, कन्फ्यूजन क्रिएट होगी। सो यहाँ पर क्या हुआ है, यहाँ पर मार्केट अप है, मैंने कोई ट्रेंड लाइन कुछ ड्रॉ नहीं की है। अपनी स्ट्रैटेजी बड़ी सिंपल है कि हमको क्या चाहिए, हमको चाहिए पुल बैक, पुल बैक, इस पे हम करेंगे ट्रेड, राइट। अब यहाँ पर क्या हुआ है, यहाँ पर मार्केट ने एक बड़ी सिंपल चीज़ की है, एक दो तीन, तीन अटेम्प्ट यहाँ पर दिए किस चीज़ के, हाई मारे, और फिर मार्केट ने क्या किया, इधर एक लो चेक किया। अब हमें क्या देखना है, इतनी बड़ी कैंडल आई। मेरा प्लान यहाँ पर इनिशियली क्या था, मेरा अगर आप मेरा ये सिक्स्थ का एनालिसिस जाके देखेंगे तो आपको दिखेगा कि मैंने एक चीज़ बताई थी कि मार्केट अगर यहाँ पर एम बनाती है तो मैं यहाँ क्या करूँगा, शॉर्ट करूँगा। क्या मार्केट ने एम बनाया, नहीं बनाया, मार्केट तो फटाफट से नीचे आ गई। अब हमेशा ध्यान रखना, मार्केट कभी भी एकदम से ऐसे नीचे नहीं जाएगी। मार्केट क्या करेगी, एक पुल बैक देगी। अब ये पुल बैक बताएगा कि मार्केट में सही में स्ट्रेंथ है या फिर मार्केट नीचे जाना चाहती है। ओके, अब यहाँ क्या हुआ है, मूव आया, पंप करा लोगों को, लोगों ने शॉर्ट मारा होगा, इसके नीचे चेक किया जैसे इसको देखा था, राइट, ऐसे इसको चेक किया, शॉर्टर्स को ट्रैप किया, राइट। फिर मार्केट ने क्या किया, ऊपर का मूव दिया, पुल बैक। अब यहाँ पर मार्केट ने बनाया हायर लो का पैटर्न। अब हमारी entry कहाँ थी है, देखो अब आप देखो ध्यान से देखना, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, रटना मत इस चीज़ को जो मैं समझा रहा हूँ उसको देखो। डब्ल्यू पैटर्न टेक्स्ट बुक के हिसाब से हम इसके ऊपर बाय करते हैं, बट ये चीज़ आपने नहीं करनी। आपने क्या करना है, सुनो उस चीज़ को। आपने जब मार्केट अपना हायर लो बनाता है, हायर लो कभी भी छोटी छोटी कैंडल्स हम डिसाइड नहीं करेंगे। कोई कैंडल आए जो विक बनाए या फिर कोई एक अच्छी खासी बुलिश एनगल्फिंग बड़ी कैंडल बनाए तो हम थोड़ा डिसीजन लेंगे। अब इस कैंडल पे अगर इसके ऊपर बाइंग हो जाती तो यहाँ पर मैं इसको क्या ले लेता, I would have taken it as a W pattern और मे बी शायद मैं यहाँ बाय प्लान कर लेता, बट यहाँ पर ऐसा कुछ हुआ ही नहीं, इसके ऊपर कोई एक्टिविटी नहीं हुई। अब यहाँ पर क्या हुआ है, मार्केट ने इसके ऊपर एक्टिविटी की, इधर क्लोज दिया, इसके आसपास हमने अपना बाय प्लान किया। अब यहाँ पर जो टाइम है वो टेन फोर्टी के करीब है, तो इस डोजी या इस कैंडल के आसपास हमने कहीं पर अपना, अपना ट्रेड प्लान किया है। ओके, डब्ल्यू पैटर्न बन रहा था। एस एल कहाँ लगाया, एस एल मोस्ट प्रोबेबली हमारा इस कैंडल के आसपास लगा है। आ, दस ग्यारह पॉइंट का एस एल होगा हमारा, ज़्यादा नहीं है। लॉस को ध्यान रखना है, कंट्रोल में रखना है, और जो टारगेट होगा हमारा वो ये लेवल होगा। क्यों होगा ये लेवल, अब समझो उस चीज़ को ध्यान से देखना, टारगेट कैसे सेट करते हैं। अगर आप लोगों को इन सब चीज़ों में प्रॉब्लम होती है तो चीज़ों को ध्यान से पढ़ो। ये लेवल क्या है, इसको हम बोलते हैं प्रीवियस डे क्लोज। क्लियर? ये लेवल क्या है, इसको हम बोलते हैं डे ओपन। क्लियर? अब उसके बाद हम क्या देख रहे हैं, ये सारी चीज़ें हो गई हमारी, स्विंग भी हो गया, डे ओपन भी हो गया, सब कुछ कर दिया हमने। अब एक चीज़ समझो, ये दो लेवल्स और एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक चीज़ और है, ये है डे हाई, 2940 से लेके 2930 के बीच में तीन रेजिस्टेंस आ रखे हैं यहाँ पर, जिसको मार्केट अगर क्रॉस करे करना है मार्केट ने तो फटाफट से ऊपर जाना पड़ेगा, फिर घूम के फिर निकलेगी। ऐसा तो नहीं किया मार्केट ने, राइट। तो मेरा पहला उद्देश्य क्या होगा जब मैं यहाँ entry लूँगा कि इस लेवल के आसपास मैं अपना एग्जिट बुक कर लूँगा। अगर मुझे कोई डोजी दिखी या फिर ऊपर कोई विक बनी बड़ी बॉडी से ज़्यादा, तो I will most probably exit, right. अब ये एग्जिट कहाँ आता है? ये एग्जिट आता है ग्यारह बज के पाँच मिनट के आसपास, क्लियर। अब हम क्या करते हैं, अब एक बार हम अपना पेनल देखते हैं। अब हम पेनल देखेंगे अपना सात तारीख का, इसको हटा लेते हैं, सात तारीख का पेनल देखते हैं। अब आप देखिए सात हज़ार छः सौ, मतलब सात हज़ार पाँच सौ पचास रुपये ले लो आफ्टर ब्रोकरेजेस एंड ऑल। दो सौ क्वान्टिटी उठाई थी। ट्रेड बुक देखते हैं, ट्रेड बुक हम लेते हैं सात दिसंबर, मैंने आपको बताया था अभी। अब देखो यहाँ entry देखो आप, मेरी पहली entry हुई है दस बज के मतलब चालीस मिनट से पहले, अराउंड टेन थर्टी नाइन पे मेरी entry हुई है। तो अब आप ये देखो मार्केट कहाँ थी, टेन थर्टी फाइव। इस कैंडल के अंदर मैंने अपनी entry की है। मोस्ट प्रॉबेबली मेरी entry जैसे ही मार्केट इसके ऊपर क्रॉस की है, मैंने यहाँ पर अपनी फटाफट entry बना ली है। पाँच मिनट का टाइम फ्रेम बता रहा हूँ मैं आपको यहाँ पर। अब मेरा एग्जिट देख लो, मेरा एग्जिट कहाँ पर हुआ है। मेरा एग्जिट हुआ है ग्यारह बज के पाँच मिनट पे। अब आप ग्यारह बज के पाँच मिनट को देख लो, इस कैंडल पे मेरे ने एग्जिट कर लिया। अब ऐसा नहीं कि मे बी यहाँ तक चली जाती, कोई बड़ी बात नहीं है, बट मेरा पहला इंडिकेशन क्या था, जैसी कोई विक बनी या कुछ बनी, देखो जैसे जैसे कैंडल छोटी होती जाती है, इसका मतलब क्या है कि जो पार्टी यहाँ इंटरेस्टेड थी वो यहाँ इंटरेस्टेड नहीं है ऐड करने में। एक चीज़ समझो, अगर आपने यहाँ कुछ चीज़ बाय कर रखी है, क्या आप यहाँ पर ऐड करोगे? नहीं करोगे। आप कहाँ ऐड करोगे? आप करोगे अगर आपने कैरी ही करना है मान लो, तो आप क्या करोगे, मार्केट आए थोड़ा सा घूमे, अब इसके ऊपर अगर मार्केट अटेंशन देती या फिर एक अच्छी कैंडल इस लेवल पे कुछ बनाती तो हमें दिखता है कि दोबारा से डब्ल्यू पैटर्न मिल रहा है, इधर ऐड कर लेना चाहिए, एवरेज अप हो जाएगा, कोई टेंशन नहीं है। जो मैंने एवरेज, जो मैंने बाइंग यहाँ की थी, मैंने यहाँ की है, मे बी मेरी एवरेज यहाँ पर आ जाएगी, क्लियर। और उसके बाद मैं इसके टारगेट या इसके ऊपर कुछ अपना एम कर सकता हूँ, बट ऐसा तो नहीं हुआ यहाँ पर। तो उसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि इधर हमने कोई एवरेज एवरेज कुछ भी नहीं बनाई है, राइट। कुछ बनाने का पॉइंट नहीं है इसके अंदर। सो मुद्दे की बात यह है, जब एग्जिट करते हैं तो जो भी इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है उसके पास कैंडल क्या कर रही है उसको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, राइट। तो ये हो गया दो एग्जाम्पल जो मैंने आपको भी समझाए जिसके अंदर मार्केट क्या कर रही है, ओके। अब मैं आपको एक और एग्जाम्पल समझाता हूँ। मैंने अभी आपको क्या क्या बताया था, एम पैटर्न, डब्ल्यू पैटर्न और फ्लैग, राइट। और मैंने आपको क्या बताया था कि दो टाइप के प्लेयर्स होते हैं, इनिशिएटिव और रिस्पॉन्सिव। अब आप बताओ अपने आप से कि इन दोनों एग्जाम्पल्स में कौन से प्लेयर्स आए थे? क्या इनने कोई रेंज एक्सटेंड की? नहीं। इन्होंने क्या किया, एक रेंज के अंदर प्ले करते रहे। तो ये कौन है? रिस्पॉन्सिव ट्रेडर्स हैं। रिस्पॉन्सिव ट्रेडर्स वो होते हैं जो इंट्राडे के अंदर वॉल्यूम लेके आते हैं। ओके, इनिशिएटिव वो होते हैं जो मार्केट को एक ट्रैजेक्टरी से दूसरी ट्रैजेक्टरी में लेके जाते हैं, जो भी हमने पढ़ा। सो फ़र्क इसमें यह है, अगर आपको ये समझ में आ जाए कि आप एक रिस्पॉन्सिव जोन में हो तो आपके टारगेट्स भी क्या रहेंगे, स्मॉल एंड प्रिसाइज। और ये चीज़ आपकी इंट्राडे trading में मोस्ट प्रोबेबली 90% रहने वाली है। 90% आप एक रिस्पॉन्सिव ट्रेडर रहोगे। आपने इनिशिएटिव जब trading होती है वो जनरली गैप अप्स में होती है। जैसे कि अभी देखते हैं, अभी हम आपको सी सिंपल एग्जांपल समझाऊंगा। जब मार्केट ने गैप अप मारना चालू किया था, आप ये देखो, इस दिन देखो आप 29 नवंबर को, 29 नवंबर को, एक सेकेंड यहाँ पर देख लेते हैं एक बार, 29 नवंबर को आठ हज़ार सात सौ सैंतीस रुपये के करीब का प्रॉफिट था हमारा। सो इस दिन क्या हुआ है, इस दिन देखो आप, इस दिन मार्केट ने क्या किया है, इस दिन मार्केट ने गैप अप किया। अब 90% लोग ना यहाँ पर पंप हो जाता है कि अगर गैप अप हो गया तो फटाफट बाय कर लो। नहीं करना। अपनी स्ट्रैटेजी क्या है, पुल बैक। अपनी प्लेबुक क्या कहती है, pull back. Okay, pull back चाहिए अपने को, और एम डब्ल्यू या फिर फ्लैग। ओके, ये अपने को चाहिए, तभी हम बाय सेल अपना प्लान करेंगे। सो यहाँ पर क्या हुआ, मार्केट ऊपर गई, फ्लैग बनाया, ब्रेकआउट दिया, बाय एस एल, राइट। बस उसके बाद ज़रूरी नहीं है कि आपको यहाँ तक का दिन मिल जाए, हमेशा नहीं मिलता। ऑप्शन बाइंग में लालच करने का कोई पॉइंट नहीं है। आप एक दिन के हिसाब से प्ले मत करो, आप कंसिस्टेंट रहो। अगर आप एक दिन में बीस हज़ार कमाओगे और बाकी सारे दिन आप पैसे नहीं कमाओगे या फिर पाँच सौ, आठ सौ, हज़ार रुपये गंवाते रहोगे, उसका कोई फ़ायदा नहीं है। उससे बढ़िया ये है कि आप दस दिन बीस दो हज़ार रुपये कमाओ और बाकी सारे दिन आप पाँच सौ, आठ सौ रुपये गंवाते हो, तो you will be more motivated. Understand this. So consistency is more important. Consistency बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर ये रहेगी तो ही आप मार्केट में आगे बढ़ पाओगे। तो अभी हमने यहाँ पर क्या किया, गैप्स के अंदर हम लोग क्या देख रहे हैं, हम लोग ये चीज़ देख रहे हैं। अब ये कौन सा गैप है जिसमें मार्केट क्या कर रही है, नीचे की तरफ रिजेक्शन दे रही है, तो चांसेस क्या है मार्केट ऊपर जाएगी। अब जैसे ही टिप्पा खाएगी और ऊपर निकलेगी, यहाँ पर हम बाय करेंगे अपना। ओके, अब दूसरा गैप की सिचुएशन क्या आती है, अगर मार्केट क्या करे, यहाँ पर एक बड़ी ऐसे कैंडल दे दे, तब हम क्या करेंगे, तब हम ऊपर एक कैंडल ऐसे ऐसे करके फिर हम निकलेगी तो हम अपना बाय प्लान करेंगे। अब जैसे मैं एग्जांपल दिखाता हूँ आपको, आ, मैं आपको देखो इस दिन भी देख लो आप क्या हुआ इस दिन, इस दिन भी आप देख लो मार्केट ने क्या किया, गैप अप, बाय बनाओ अपना, एसएल लगाओ एंड अपने टारगेट सेट करो। मार्केट ज़्यादा ऊपर नहीं गई, मैंने क्या बोला था, हमेशा मार्केट ऊपर नहीं जाएगी उस लेवल पे, बट प्रोसेस सेम है। बहुत लोग क्या करते हैं, उस टाइप के दिन प्ले करना चाहते हैं जो मैंने दिखाया, बट इस टाइप में वो कंफ्यूज हो जाते हैं। वो आपके हाथ में नहीं है। हमेशा ध्यान रखना आपके हाथ में क्या है। आपके हाथ में फेलियर है और आपका स्टॉप लॉस है। सक्सेस एक प्रोसेस है और ये प्रोसेस जब आप फॉलो करोगे और रिस्क को आप कंट्रोल में रखोगे तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। करेक्ट है? ठीक है। अब देखो आप यहाँ पर, अब इसको देखते हैं हम। अब देखो यहाँ पर मार्केट ने क्या किया है, फर्स्ट कैंडल क्या बनाई है मार्केट ने, पूरी की पूरी रेड। यहाँ पर मार्केट ने क्या किया, डब्ल्यू पैटर्न बनाया और मार्केट ने क्या किया, एक अच्छा खासा पैटर्न दे दिया ऊपर की तरफ। क्लियर है? तो मार्केट हमेशा मौके देती है, मार्केट सब देती है, बट हमें बस समझना पड़ेगा कि हमें उस, उन चीज़ों में कमाना कैसे है, हमें करना क्या है, क्या तरीका है, किस तरीके से हमें सोचना है, करना है, and then things become easier. Correct है? सो आई होप आपको ये छोटी छोटी चीज़ें समझ में आई होंगी, आपको एंट्रीज, एग्जिट्स कैसे प्रिसाइसली लेने हैं, क्या करना है, आई होप आपको समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में आया है तो आप मेरे को ज़रूर बताइए कि आप कैसे देखते हैं इन सब चीज़ों को, एंड, uh, बस यही सब चीज़ें हैं। और इस दिन भी मैं एक, एक चीज़ और क्लियर कर रहा हूँ, uh, ये वाले दिन पे मैं एक बार आपको पेनल भी दिखा देता हूँ अपना। इस वाले दिन पे मैंने अपनी entry यहाँ पर नहीं ली है, I was not available, I मैं इसलिए entry ले नहीं पाया था। मैंने अपनी entry यहाँ पर ली है, ओके, इधर मैंने अपनी entry ली है और ऑलमोस्ट इधर के कहीं पर मैंने एग्जिट कर ली थी। मेरी लेट entry थी, जनरली मैं फर्स्ट आवर के अंदर या डेढ़ घंटे में मुझे अपनी entry मिल जाती है, because I am being transparent here. कभी कभार एंट्रीज मिस हो जाती हैं, हम जितना Plan करें मिस हो जाती है, तो वो हो जाता है। एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ, कहीं यार लोग ये ना बोले ना कि तुमने उस दिन की entry नहीं दिखाई। तो ये देखो, ये चार तारीख है और चार तारीख है, ओके। यहाँ पर मेरी entry बहुत लेट हुई थी, दो बज के तीन मिनट पे हुई थी, बिकॉज मैं कुछ काम वाम में बिज़ी हो गया था, तो ये पूरा मॉर्निंग का मूव मिस हो गया था। बट जब भी गैप अप के बाद रेड कैंडल होती है, शॉर्ट मत करो, एक पुल बैक आने दो, चीज़ें देखो, मार्केट में दोबारा मौका मिलता है, आप लो उस मौके को एंड ट्रेड लो। मेरी entry काफ़ी लेट आई है, ऑलमोस्ट इसके पास मेरी entry आई है यहाँ पर कहीं, राइट। तो ठीक है, बस एक आपको बताने का मकसद था यहाँ पर कि आपको क्या-क्या चीज़ें फॉलो करनी है, क्या-क्या चीज़ें देखनी है। तो हमने क्या-क्या समझा, W pattern, M pattern, flag, इन तीन चीज़ों पर मास्टरी करो और पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को यूज़ करो और कम से कम इन इंस्ट्रूमेंट्स में ट्रेड करो।
बहुत ओवर इंडिकेटर्स को जमा मत करो, आपको इन सब चीज़ों से प्रॉब्लम होगी, कोई फ़ायदा नहीं है। और अगर आप लोग भी प्राइस एक्शन को और बेहतरीन तरीके से सीखना चाहते हैं तो आप लोग हमारी कम्युनिटी ज्वाइन कर सकते हैं। पेड ऑप्शन भी है, फ्री ऑप्शन भी है, दोनों ऑप्शन हैं वहाँ पर, आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर मैंने पूरा प्राइस एक्शन का कोर्स डाला हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। रिकॉर्डेड कोर्स है, अपने पेस के हिसाब से आप देखिए, उसमें मैंने सब कुछ बताया हुआ है कि आपको जैसे जो टारगेट एरियाज़ होते हैं, बेसिकली कॉन्टेक्ट समझाया हुआ है वहाँ पर, तो आप वो जाके देख सकते हैं वीडियो को। ओके, सो ये हो गया हमारी learning video and I I try to keep it short, simple, to the point, जिससे आप लोगों को समझ में आए और आपकी एजुकेशन बेटर होती रहे। So I will see you in the next one. Thank you for watching and अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करना मत भूलना। एंड नेक्स्ट टॉपिक जो होगी वो भी हमारा बड़ा इंटरेस्टिंग होगा। संडे को आपको उसका टॉपिक बता दिया जाएगा कि हमारा नेक्स्ट टॉपिक क्या होने वाला है। कॉमन सेंस वाले टॉपिक्स होंगे जिससे आपकी trading बेटर हो सके। एंड ज़रूर बताइएगा ये सीरीज़ का इनिशिएटिव आपको कैसा लगा, अच्छा लगा तो बताना ज़रूर, और अगर अच्छा नहीं लगा तो भी बता देना यार, ठीक है। Okay then I will see you in the next one. Thank you for watching.